हेलो गज़ तो कैसे हैं आप सब उवीद है आप सब खरीयस होंगे तो दोस्तों पिछली वीडियो में आपको बताया था कि वाटसाइब गोल्ड को कैसे अफडेट करना है तो इस वीडियो में आपको इसके नए फंक्शन के बारे में बताऊंगा कि जो के नए आए हैं अगर वाटसाइब गोल्ड को अफडेट करना चाते हैं तो आप एटेलिग्राम चेरा पर जाकर इसको अफडेट भी कर सकते हैं तो टेलिग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो जहां पर आप लोग देख सकते हैं यह वाटसाप इड़क्शन देखने को मिल जाते हैं वीव पेजर चैर्ट और चैर्ट लिस्ट अनिमेशन तो जहां पर आप इनको चेंड भी कर सकते हैं तो जहां पर आप इसके एफेक्ट भी देख सकते हैं तो यह लोग आप देख सकते हैं तो जहां पर आप यहां पर भी एफेक्ट एड़ कर सकते ह है उपर आपको input out text में आपने message टैप करने है और नीचे आपने वो तदाद लेदी कितने आपने message send करने है उसके बाद यहां पर आपने एक हिवस पे tap करने हैं उसके बाद आपको नीचे को option त्खेगा bomb का आपने इस पर tap करना है तो जैसे आप टैप करेंगे तो यहां पर 100 message send हो जाएंगे और उसके नीचे आपको react के option देखने को मिल जाते हैं जहां से आप react भी कर सकते हैं और लाव डियक्ट भी कर सकते हैं और जहां पर आपको privacy and lock option मिल जाता है आपने privacy और लाव पर टैप करना है तो जहां पर सबसे पहले आपको freeze loss scene मिल जाते हैं जिस पर आप टैप करेंगे तो उसके बाद आपका last in lock हो जाएगा और उसके बाद भी आप WhatsApp यूज़ कर सकते हैं नीचे anti view status और anti delete message का मतलब यह है कि कोई भी message आपको delete हो जाएगा और उसके बाद भी आप इसको on off करके अपने message को scene कर सकते हो नीचे आपको option म मिल जाते हैं इसको आप on कर लेंगे तो कोई भी आपको message send करेंगे तो आप उसका message read कर लेंगे जब तक आप reply नहीं करेंगी बिल्यू टिक show हो नहीं होगा उसको और उसके नीचे आपको option मिल जाते हैं यहां पर themes का और यहां से आप इसके theme अगए आपको भी load भी कर सकते ह तो जहां पर आपको नीचे notification का option मिल जाते हैं जिसमें जब कोई online होगा तो आपके सामने एक pop-up आएगा और online लिखा हुआ होगा जिससे आपको पता जालेगा कि यह बंदा online है और अगर आप अपने whatsapp को customize करना चाते हैं तो आपने universal का option पर टैप करना और यहां पर आपको भी chain करना चाते हैं तो आपने इसमें से वही slide का लेना है और नीचे आपको phone style का option मिल जाते हैं आपने इसको open कर लेना है और जो आपको phone अच्छा लगए वह वाला आपने apply कर लेना है और यहाँ इसमें ऊपर टैप करना और इस तरह आपका phone change हो जाएगा और नीचे आपक आपको कोई भी launcher जहां से लगा सकते हैं उसहाँ से नीचे आपको chain notification का option मिल जाते हैं और आपसे यह slide करके जब भी आपको notification आएगा तो इस color का आपको option शो होगा और सबसे नीचे आपको backup entry store का option मिल जाते हैं और इस नहां से आप अपनी chat को backup भी कर सकते हैं और इसे home screen के नीचे आपको option मिल जाते हैं conversation screen का आपने इस पर टैप करना है और यहाँ पर आपको option मिल जाए का bubble and ticks का तो यहाँ से आपने ticks style को भी chain कर सकते हैं कि कौन सा आप मैस जो तो कौन सी bubble में show हो और इससे नीचे आपको message tag size मिल जाता है जिससे आप अपने message के size को छोटा और बड़ा कर सकते हैं और नीचे आपको option मिल जाता है disable double tap reaction इस पर आप tap कर कि आप double tap वाले reaction को भी खातम कर सकते हैं so I hope guys कि आपके वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को like share और comment का दे और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब का दे तो मिल देए नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाओ टेस